दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा चार इसे लेप्टॉप के बारे में जिसमें आप पबजी लाइट खेल सकते हैं बड़ी आसानी से पबजी लाइट चल जाएगा उसमें एकदम स्मूधली चलेगा वह भी 30,000 के बजट में यहीं कि 30,000 में आपको ऐसा गेमिंग लेप्टॉप बताऊंगा मैं जिसमें पबजी लाइट चल जाएगा एकदम बढ़िया से चल जाएगा कोई दिक्कत नहीं आएगा अलाकि वह गेमिंग लेप्टॉप नहीं होगा बट उसका कॉन्फिगेशन ऐसा होगा कि वह पबजी लाइट उसमें आप असानी से प्ले सकते हैं और से सिर्फ लाइट के लिए बटावाला हूं और यह बिल्कुल वेल्यू फॉ मनी होगे उसला करहाएं उसलेब्स में इतना konfiguration मिलगा उसको छोड़ के अगर को दूसरा लेक्टॉप लेंगे तो में भी हो सकता है उस वेल्यू में उस बजेट में आपको इतना अच्छा लैप्टोप या इतना अच्छा अगर आपने अभी तक लाइक निक्या है क्योंकि बहुत मैनत लगती है वीडियो बनाने में वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बैल आइकोन के साथ और अब हम आगे बढ़ते हैं अब दोस्तों पबजी लाइट की जो मिनिमम रिकॉर्मेंट है वह यहा भी हो तो AMD Ryzen 3 होना चाहिए तो वह उसमें असानी से चल जाएगा तो यहां पर अगर एक और में रिकॉर्मेंट बताओं इसकी जो है 64-bit का ऑप्रेटिंग सिस्टम होना चाहिए बहुत सरे लोगों कौन कन्फूचन है कि वह अपने 32-bit के ऑप्रेटिंग सिस्टम में PUBG प्रोसेसर होना चाहिए जो भी मैं लैप्टॉप बताओंगा आपको चाहर पांच जो लैप्टॉप बताने वाला हूँ उन सब में मिनिमम आई 3 तो होगा 4G भी मिनिमम होगा DDR4 वाली रेम होगी सब कुछ लेटेस बताओंगा यह निकि ऐसे नहीं कि कुछ आउट में नहीं बताओंगा में इनकी अगर ज्यादा डीटेल में बताओंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जागा जो में हैलेट वहीं बताओंगा बाकी कॉन्फिकेशन भी आप देख सकते हैं इसमें लिंक दिया है नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर जाके पू में 100 लेटोप देखके और आपको यह 4 और 5 लेटोप बतारा हूं मैंने बहुत सारे लेटोप रिसर्च करें पूरा दिन्वार बेटके यह आप फिर उसके बाद में यह रात को वीडियो बना रहा हूं और फिर आपको बता रहाँ कि यह लेटोप इस बजटमे वैल्य यह आपको मिल रहे हैं तो अगर आप ये पूरा वीडियो देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि यार कुछ तो है वीडियो में और कुछ तो है इन लैप्टॉप में जो मैं बता रहा हूं आपको तो सबसे बेला लैप्टॉप है असूस का एक्स फाइफ जीरो सेवन जिसमें आपको आइथरी का प्रसेर मिलता है सेवन जेनरेशन का फोर जीबी की रेम है और इंटेल की ग्राफिक कार्ड मिलती है यहां पर एचडी वाली सिक्स टॉन्टी तो जो भी लगबग में लैप्टॉप बता रहा हूं सब में इंटेल की सब्सक्राफिक है इंटिग्रेटेड़ है तो उसमें आपका पब्जी लैट तो असानी से चल जाएगा और अगर आप पब्जी मोबाइल भी खेलना चाहते हैं एमिलेटर पर तो वो भी इसमें असानी से प्ले हो जाएगा कि एच्डी में हैं आप इसमूद्ली बलेकर पाएंग एसा नीए कि फुल एजडी में नहीं कर सकते हैं फुल हट्री में भी कर सकते हैं बən минимल यह बहुत होगा यहांपर मैं बात कर हूँ HD की यानि कि 1280 into 720p की उसमें भी अगर आप गेमिंग करेंगे तो काफी अच्छे से गेमिंग होगी तो यह वाला लेपटप आप देख सकते हैं यह इसलिए चूज किया कि कि उसमें कूलिंग टेकनोलोजी काफी अच्छी और गेमिंग में हमको क्या चाहिए कि वाला के में यह करें के में गेमिंग मेंगे में को किये चाहिए कर हमारा प्रोसेसर जई जाफिए वह अच्छे से खूल हो यानि कि वह भीढिए हीट करें हें तो परफोर्मेंस दे पाएंगे तो अगर वह कूलिंग अच्छे से होगी उनकी देखी एर हेसा से होगा तो वह पर्फॉमेंस अच्छी दे पाएंगे इसलिए लैप्टॉप काफी अच्छा हो सकता है अपके लिए अगर आप इसको देखेंगे तो और भी बहुत कुछ से वाले लैप्टॉप होते हैं उनमें भी आपको फिंगर्प्रिंट नहीं मिलता है बट इस लैप्टॉप में आपको मिलता है तो कौन्फिकेशन आपका मैं बता चुका हूं यहां पर विंडॉस 1064 बीट है आई 37 जनरेशन वाला प्रोसेसर है 4GP की रहे में 1TB का का बहुत से लोगों को यार कन्फिशन होता है कि डेल अच्छा कंपनी है डेल का लेना चाहिए यह वो मेरे खुद के फ्रेंड्स जो है वो बोलते हैं कि यार यह आसूस एसर वगेरा तो समझ नहीं आते हैं तो डेल में बता तो मैं उनको बता देता हूं हाला कि डेल के फिर आपको दूसरी जो आसूस एसर जो रियल गेमिंग लैप्टोप बनाते हैं उनमें जाना ही पड़ेगा बट यहां पर इस बजट की बात करें तो यह बजट में डेल वाला यह लैप्टॉप डेल इंस पर फिफ्टीन को राई थी सेवन जनरेशन सेम सेम उसके जैसा ब वर्जन में आपको कमी देखने को मिलेगी तो अगर आपको डेल ही लेना है तो यह वाला भी आप देख सकते हैं नेक्स लैप्टोप की बात करें तो यहां पर आता है एसर एंसपायर 3 अब इसका एक इंटेल वाला वर्जन भी है यह मैं आपको AMD वाला वर्जन बता रहा मेरे इसाब से अगर में होता तो यही वाला लैप्टोप लेता उसका मैं कारण बता रहा हूं आपको क्योंकि गेमिंग अगर आप करना चाहते हैं तो जो AMD वाले प्रोसेसर होते हैं वो काफी एक तो सस्ते भी होते हैं और दूसरी तरह हम बात करें जो पर्फॉमेंस देते सकते हैं और इंटेल के मुकाबले वह चाफी अच्छी दिह सकते हैं ऑट जίसे कि आप दख पा रहे हैं यहां पर इंटेल का रजाइशन 5 वाला जो प्रोसेसर होता है वह मिल रहा है आपको सिनलता है और AMD का है यहां पर जो है प्रोसेसर मिलव रहा है और यहां पर मैं बा एक बढ़ जो Normal एक Basic लैप्ट उबमें जाए हो सबंए इसमें इसա नेकी कि नहीं मिलेंगे तो उनके बारे में पता है मैं पत्रा क्यों चूर्फ किया कि यह वाला इसलिए चूर्फ किया यहां पर अच्छी और एसर हे तो काफी अच्छी बिल्ड क्लेटी भी काफी अच्छी होगी मैं खुद एसर यूज करता हूं मेरे पास पहले एसर का ही था में सब कुछ काम उसी में करता था और अभी तक चल रहा है कुछ भी नहीं हुआ उसके तो यहां पर एसर का यह वाला आप देख सकते हैं 2016 वाला वर्जन मिलता है MS Office का और डीवीडी राइटर भी मिल जाता है यहां पर आई 3 का 7 जनरेशन वाला प्रोसेसर है जो की अगेन आपका PUBG लाइट इसमें चल लाएगा वही सेम इंटेल की HD वाली ग्राफिक कार्ड मिलती है इंटीग्रेटेड ग्राफिक मिलता है आपको 620 वाला तो यह वाला भी आप देख सकते हैं अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्पेसिफिकली यह आपके लिए बेस्ट होगा क्योंकि इसमें आपको इस MS Office का Official जो Official MS Office आता है लाइसेंस वर्जन वह आपको मिलेगा इसमें तो इसलिए मैं यह रिकमेंड करूंगा आपको त देख सकते हैं अगर चोटा लेपटव चाहिए अगर थोड़ा चाहिए आपको तो यहाला लेपटव आप देख सकते हैं इसम doncर एस में एगर आप नहीं चाहते हैं और बाद में चाहते हैं क्यार्मेक computer करना है तो वह आप Hz इसली कर सकते हैं तो एचप ये пал iemand धोको आपको आपको कोई laptop तो मैं आपको Acer का Aspire 3 करूंगा अब इसका एक और आपको Intel वाला version भी मिलता है बट वह value for money नहीं रहेगा और उसमें थोड़ी वह दिक्कत भी आ रही थी ऐसे मैंने लेटोब लेना है आपको तो इससे बड़िया laptop नहीं हो सकता पबजी लाइट के लिए पबजी लाइट इसमें आसानी से चलेगा मलब बिलकुल भी लेग नहीं करेगा पबजी लाइट एकदम बेस चलेगा और यहां पर मैं एक और इन्फोर्मेशन दे दूंगर आपको आप पर walton चल desire और फिर आपको कैसी खेलना है वह मैं आपको कमेंट सेक्षंट में बता दूंगा उसके जब भी मिलाए रहूंगा तो लाइव के सब्सक्राइब कर सकते हैं तो बिल्कुल साफ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं कि राइक उनके साथ और इस वीडियो को लाइक अगर आपको इन में से कोई भी laptop लेना है तो वीडियो के description में लिंक दिया है वहां से लैप ले सकते हैं वह affiliate लिंक है उससे अगर आप लेंगे तो मुझे उससे काफी help होगी आपको कुछ नहीं जाएगा आपको एक source मिल जाएगा एक laptop मिल जाएगा अच्छा वाला एकदम ब देख तो सकते हैं यह उसमें पेसे लगनी रहें आपके तो देख लीजे जाके अगर पसंद आ जाए तो ले लेना नहीं तो ओफ-लाइन भी ले सकते हैं अगर सेम बजट में आपको अगर मिल रहा है लेप्टॉप ओफ-लाइन तो आप ओफ-लाइन लीजे पेली प्रायोटी रखेंहएा और उसके बाद अगर ऑफ-लाइन उस बजट में नहीं मिल रहा है जो की मुझे लगता है बिल्कुल नहीं मिलेगा उस बजट में तों तो फिर आप ओनलाइन ले में अलोन लेते है दैहर इस लिंक पे त्रूलिन ए अफिलिए लिंक है मेनी बहुत हेल्प होग और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कल लो क्यों कि रोजाना मैं एक लिए टेक वीडियो ले के आता रहता हूं और साथ ही साथ कुछ ऐसा इंट्रेसिंग वीडियो जो आपको पसंद आते हैं जो आपकी प्रोब्लम सॉल्व कर करते हैं वो भी मैं लाता करता हूं इसी चैनल पर एट्स आल फॉर इस टाइम थैंक्स वर्चिंग